नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। Welcome to WWE Hindi समाचार। दोस्तों, अगर आप नए हैं तो नीचे दिए गए लाल बटन को दबाकर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए तथा फ्यूचर में डब्ल्यू के अपडेट्स पाते रहिए। The great खली, जब ये शब्द हम सुनते हैं तो हमारे दिमाग में एक आकृति बनती है। आकृति बनती है एक सात फुट लंबे मॉन्स्टर की। ग्रेट खली भारत की शान, फॉर्मर डब्ल्यू हैवीवेट चैंपियन रह चुके हैं और डब्ल्यू की हिस्ट्री में आठवें सबसे लंबे रेसलर है। खली को उनकी हाइट एवं उनके डील डोल की वजह से जाना जाता है। खली दिन में 18 अंडे, आधा किलोग्राम ड्राई फ्रूट तथा दो किलोग्राम चिकन तक खा लेते हैं। खली की डाइट के अलावा खली अपने खुश मिजाज के कारण भी लोगों में काफ़ी लोकप्रिय है। खली ने 2006 में अपना डेब्यू किया था और उस समय अंडरटेकर पर जीत हासिल की थी। ऐसा करने वाले वह पहले रेसलर थे जिन्होंने अंडरटेकर जैसे लेजेंड को पहली ही फाइट में मात दी हो। खली अगले महीने केन और बटिस्टा को हराकर चैंपियन भी बने और उन्होंने हिंदुस्तान का नाम पूरे जहान में रोशन किया। ऐसे में खली के फैंस उनकी वापसी को लेकर सवाल कर रहे हैं कि वो आजकल कहाँ है, क्या कर रहे हैं। दरअसल खली जलंधर में अपनी एकेडमी खोले हुए हैं जिसका नाम सी डब्ल्यू ई है। इस एकेडमी में खली नौजवान लोगों को रेसलिंग की शिक्षा दे रहे हैं और फ्यूचर में रेसलर भेजने की प्रक्रिया पूरी कर रहे हैं। खली के लौटने को लेकर कई सवाल है दोस्तों। ऐसे में स्पोर्ट्स कीड़ा की रिपोर्ट के अनुसार खली जल्द ही डब्ल्यू डब्ल्यू में अपनी वापसी करने जा रहे हैं, जिसका प्रमुख कारण बताया जा रहा है डब्ल्यू डब्ल्यू में बढ़ती खली की मांग। इंडिया के अलावा विश्व में खली की हर जगह बहुत ज़्यादा मांग है। अगर आप इसका प्रमाण चाहते हैं तो आप यूट्यूब करके भी देख सकते हैं। यूट्यूब पे आपको 10 में से 8 वीडियोस जो सबसे ज़्यादा लोगों ने पसंद की है वो खली की ही मिलेंगी दोस्तों।
खली के वापसी का कारण है ब्रॉन स्ट्रोमैन। जी हाँ दोस्तों, अगर आप WWE रोज़ाना देखते हैं तो आपको पता होगा कि ब्रॉन स्ट्रोमैन कौन है। ब्रॉन स्ट्रोमैन एक सात फुट लंबे जायंट है जिन्होंने रोमन रेंस को हराया है और वो बहुत ही डेंजरस माने जाते हैं। हाल ही में ब्रॉन स्ट्रोमैन इंजर्ड है, लेकिन वो जल्द ही अपनी वापसी करने वाले हैं। ऐसे में खली उनके एक बेहतर ओपोनेंट हो सकते हैं और उनकी फाइट काफ़ी चर्चा बटोर सकती है। साथ में ही WWE ने जिंदर महल को जिताकर ये दिखा दिया कि वे India में अपने बिजनेस का विस्तार करना चाहते हैं। ऐसे में खली को दिया गया पुश उनकी नई स्ट्रेटजी साबित हो सकती है। अनुमान लगा जा रहा है कि खली जल्द ही अपनी वापसी करेंगे और ये अगले साल रॉयल रंबल में होगा या फिर अगले आने वाले महीने में, ये तो समय ही बताएगा। WWE Hindi समाचार की रिपोर्ट। धन्यवाद।